पत्रकार का मतलब ये होता है कि उसे न्यूट्रल रहना है, वो पक्षपात नहीं कर सकता, वो किसी का पक्ष नहीं ले सकता। बाद में उन्हें Godi Media भी कहा जाता है। और मैं ये नहीं
ऐसा लगता है कि बिल्कुल टीआरपी पे ही निर्भर हो चुके हैं, वो उनको सिर्फ अपनी टीआरपी ही बढ़ानी है। और डिबेट दिखाने के बाद news channel वाले जो भी है वो नॉर्मल हो जाते हैं। जनता को भड़काने की कोशिश क्यों की जा रही है?
पत्रकारिता की जिम्मेदारी समाज के संघर्ष को प्रदर्शित करना है। पत्रकार राष्ट्र के सरोकार के हर मुद्दे मुखरता और जिम्मेदारी से उठाने का काम करता है। किंतु वर्तमान पत्रकारिता अब तक के सबसे बुरे दौर से गुजर रही है, क्योंकि आज के पत्रकार वास्तविक पत्रकार न होकर पत्तलकार हो गए हैं। आपको बता दें, ये लांछन समूचे पत्रकार परिवार पर इसलिए लग रहा है क्योंकि एक मछली पूरे तालाब को गंदा कर देती है। आज़ाद भारत के इतिहास में सबसे बुरा दौर आपातकाल को ही माना जाता है। उस दौर में पत्रकारों और पत्रकारिता को रोका गया, पर आज पत्रकार पर ही चाटुकार होने का आरोप लगाया जा रहा है। अब पत्रकारिता पर यह आरोप कैसा है, आज हम इसी मुद्दे पे बात करेंगे। आपको बता दें, लोकतंत्र का चौथा पिलर पत्रकारिता मीडिया को माना जाता है, लेकिन आज इस पर पूरे तरह से सवाल उठ रहा है। क्या पत्रकार और पत्रकारिता अपना ठीक ढंग से काम कर रही है? आज इन्हीं सब मुद्दों पे बात करेंगे। हमारे साथ बात करने के लिए पत्रकारिता के छात्र होंगे, इनसे हम बात करने की कोशिश करते हैं और आपको दिखाते हैं कि ये क्या कहते हैं। आने वाले भविष्य के हमारे पत्रकार हैं और कल पत्रकारिता इन्हीं के हाथ में जानी है, तो ये कैसे इसे देखते हैं और क्या सोचते हैं, सबसे पहले इनका परिचय लेते हैं। और मास कम्युनिकेशन ये कर रहे हैं, पत्रकारिता के छात्र हैं और इसी फील्ड से जुड़े हुए हैं। सर, आपका परिचय?
मेरा नाम दिनेश कुमार है, मैं जर्नलिज्म एंड मास कम्युनिकेशन में मास्टर डिग्री कर रहा हूँ।
जी सर, आप?
जी, मेरा नाम वफा अब्बास, मैं भी जर्नलिज्म का Student हूँ।
मेरा नाम शालिनी शाक्या है और मैं भी मास कम्युनिकेशन कर रही हूँ।
मेरा नाम नितिका है, मैं एक पोर्टल चैनल के साथ जुड़ी हुई हूँ पिछले दो सालों से और मास कम्युनिकेशन भी कर रही हूँ, साथ में अपनी एजुकेशन पे भी ध्यान दे।
तो ये चार लोग हमारे साथ होंगे और आपको बता दें, हर फील्ड में लड़कों से कहीं कम नहीं है लड़कियां। ये हर फील्ड का हाल है। पहले का दौर दूसरा था, लेकिन इसीलिए आज हमने भी इसे बैलेंस किया है। बात करते हैं बात की दिनेश भाई से, कैसे देखते हैं सर आज की पत्रकारिता को आप?
देखिए, पत्रकारिता है ये लोकतंत्र का, हमारे संविधान का चौथा स्तंभ है। विधायिका, कार्यपालिका, न्यायपालिका और पत्रकारिता, इन चारों से ही कहीं ना कहीं हमारे देश की संसद से लेकर और आम जनता के बीच जो कोऑर्डिनेशन स्थापित किया जाता है, उनमें इन चारों लोकतंत्र के स्तंभ जो हैं, इनका महत्वपूर्ण योगदान है। लेकिन वर्तमान समय में कहीं ऐसा लगता है कि भारत में पत्रकारिता में जो मुख्यधारा की मीडिया है, वो कहीं ना कहीं डगमगा गई है। पत्रकारिता हमेशा निष्पक्ष तरीके से होनी चाहिए। पत्रकारिता हमेशा जनता और सरकार के बीच कोऑर्डिनेशन, उसकी नीतियों को स्थापित करने के लिए, नीतियों को जनता तक बताने के लिए, सभी मुद्दों को उठाने के लिए और निष्पक्षता से अपने पहलुओं पर पत्रकारिता करने का श्रेय हर किसी को जाना चाहिए।
कहीं ना कहीं आ, कहा जाता है कि डेमोक्रेसी का ये चारों पिलर है, ये इंडिपेंडेंट है, आज़ाद है। तो आपका सवाल यहाँ ये आ रहा है कि ये आ, इनकी आज़ादी के ऊपर भी सवाल है, क्या कहेंगे?
भारतीय संविधान के अनुच्छेद 319 ए पार्ट में ये बताया गया है, पत्रकारिता एक निष्पक्ष और संविधान स्वतंत्र संवैधानिक इकाई है। लेकिन कहीं ना कहीं आज देश की जनता को भी और पत्रकार पत्रकारिता जगत से जुड़े हुए लोगों को भी ऐसा प्रतीत होता है कि कहीं ना कहीं ये स्तंभ जो है ये कहीं ना कहीं बंधन में आ रहा है।
एक सवाल आपसे लेते हैं, पत्रकारिता हो नहीं पा रही है। पत्रकारिता कहा जाता था कि आ, हमें लोगों को टू इन्फॉर्म या टू एजुकेट या फिर टू एंटरटेन, ऐसा, लेकिन आ, इसका बिल्कुल आ, आजकल उलट दिखाई दे रहा है।
जी बिल्कुल, आपने ये बात बिल्कुल सही कही है, उलट दिखाई दे रहा है। पत्रकार का मतलब ये होता है कि उसे न्यूट्रल रहना है, वो पक्षपात नहीं कर सकता, वो किसी का पक्ष नहीं ले सकता। लेकिन आज के समय में जो हम पत्रकार देख रहे हैं, जिनसे हमारी आने वाली पीढ़ी इन्फ्लुएंस हो रही है, वो ये दिखा रही है कि हम किसी एक का पक्ष लेकर बैठ जाते हैं, जो कि कथक मतलब लिखे अनुसार भी गलत है, जो हम नहीं है। चौथा स्तंभ इसीलिए माना गया है कि बाकी तीनों स्तंभ में जो कार्य हो रहे हैं, किस तरह से हो रहे हैं, क्या गलतियां हैं, क्या सुधार हैं, वो हम निष्पक्ष होकर दिखाएं, लेकिन वो कहीं ना कहीं जो है ना कमी आ रही है।
आप लोगों के लिए भी बहुत बड़ा चैलेंज है, चूँकि आने वाले आ, कल में यानी हमारा भविष्य जो पत्रकारिता का होगा उसमें आपकी अहम भूमिका होगी, तो आप इसे कैसे फेस करना चाहेंगे?
जी हाँ बिल्कुल, जिस तरह से हम पढ़ रहे हैं हमने यही जाना है कि कभी भी किसी का पक्ष नहीं लेना है, हमेशा निष्पक्ष जो है आपको बात रखनी है दोनों, चाहे वो आप पॉलिटिशियन ले लीजिए, चाहे आप समाज की कोई बात उठा लीजिए।
निष्पक्ष
रही बात मेरी, तो वाकई में मैं आने वाले समय में अपने आप को बड़ी ही अच्छी जगह देखना चाहूँगी, लेकिन जो आज के समय में चल रहा है मुझे लगता है कि हमें उसे कहीं ना कहीं तोड़ना चाहिए, उसको कहीं ना कहीं काउंटर करना चाहिए कि जो चीज़ें अभी समाज में हो रही हैं वो गलत हो रही हैं।
हम्म, तोड़ना चाहिए। कहीं ना कहीं जहां आप जाइएगा वहां जो ब्यूरो हेड होंगे, एडिटर चीफ होंगे, अगर उनकी तरफ से कुछ प्रेशर होगा।
जी सबसे बड़ी बात वहीं से ही आती है जब हम इसी तरह का सवाल करते हैं तो लोग यही कहते हैं कि जब हेड सीनियर्स हम लोगों को ये चीज़ सिखा रहे हैं, बता रहे हैं, तो हम भी उसमें क्या कर सकते हैं। लेकिन कुछ चैनल्स ऐसे हैं, मैं सच में नाम नहीं लेना चाहूँगी, लेकिन जनता भी इस बात से बहुत अच्छे से वाकिफ़ है कि कुछ चैनल्स ऐसे हैं जो किसी भी एक जगह का पक्ष लेती हैं और उसके बारे में कुछ नहीं बताती।
बाद में उन्हें Godi Media भी कहा जाता है। और मैं ये नहीं चाहती हूँ कि आने वाले समय में, इसलिए आज से ही इन सब चीज़ों को तोड़ते हुए चलना चाहिए ताकि जब हम उस मकाम तक पहुँचें तो एक हम लोगों को अच्छा प्लेटफॉर्म मिल सके।
हम्म, वफा साहब, आप क्या कहेंगे, कैसे देखेंगे आप आने वाला, चूँकि ये इतना चैलेंजिंग टाइम है, आने वाला तो और ज़्यादा होने वाला है।
जी बिल्कुल, जैसे कि आज की आजकल की पोजीशन चल रही है, ऐसा लग रहा है कि पत्रकारिता जो है वो पीछे की तरफ जा रही है, वो आगे की तरफ नहीं बढ़ रही है। जैसे कि आप सब चीज़ में देखते हैं, हम आगे की तरफ जाना चाहिए, पत्रकारिता को और ज़्यादा निष्पक्ष होना चाहिए।
इसके पीछे की कमी अगर हम जानना चाहें तो कहाँ कमी आई, या इससे पहले भी ऐसा रहा या अभी ऐसा देखने को मिला, 2014 के बाद ये बदलाव हुआ?
देखिए, ये होता तो पहले से आ रहा है, लेकिन जो इस बात ने तूल पकड़ी है वो 2014 के बाद में ज़्यादा देखा गया है। 2014 से के बाद में ऐसा देखा गया है कि पत्रकारिता जो है एक विशेष पार्टी के लिए की जा रही है, मतलब उनको न्यूज़ से मतलब नहीं है। ये जो डिबेट कराई जाती है, मैं इस डिबेट के भी ख़िलाफ़ हूँ। ये डिबेट का मतलब ये नहीं होता कि लड़ाना होता है। न्यूज़ का आप न्यूज़ दीजिए, आप न्यूज़ बताइए, इसका मतलब ये थोड़ी है कि आप डिबेट कराएँ उसमें डिबेट से हासिल क्या हो रहा है, आप उसका कोई निष्कर्ष भी तो निकालें ना उस चीज़ का। तो मेरे हिसाब से ये डिबेट तो एकदम बंद होनी चाहिए और पत्रकारिता का जो स्तर है वो लोगों से संपर्क करना है।
कहीं ना कहीं आज तो आज तो चैनल डिबेट से ही चलाया जा रहा है, ज़्यादातर यही देखा जा रहा है।
जी बिल्कुल, लोग भी इसमें अच्छा, एक्चुअल में ये बात यह है कि जो जनता की भी गलती है, टीआरपी भी उस पर ज़्यादा आ रही है, तो जो चैनल है वो टीआरपी के पीछे भाग रहे हैं, वो पैसे के पीछे भाग रहे हैं, उनको टीआरपी से मतलब होता है, उनको जनता के मुद्दों से मतलब नहीं है। जो आजकल की पत्रकारिता में सबसे बड़ी कमी तो यही है ना कि वो जनता से कॉन्टैक्ट में है ही नहीं, डायरेक्ट जनता के मुद्दों को उठाती नहीं, ना ही ना कभी बेरोज़गारी पर बात करती हैं, ना कभी शिक्षा पर बात करती हैं, ना कभी हेल्थ पर बात करती हैं। तो ये मीडिया का भी तो वो बनता है ना। लेकिन लेकिन मैं ऐसा भी नहीं कहूँगा कि पूरी ही पत्रकारिता ख़राब है। कुछ पोर्टल्स हैं, कुछ चैनल्स हैं ऐसे भी जो बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, मैं उनकी तारीफ़ करना चाहूँगा। लेकिन मैं फ़िलहाल यहाँ पर नाम तो नहीं लेना चाहूँगा कि कौन से अच्छे हैं मेरी नज़र में, कौन से बुरे हैं। लेकिन ऐसा होता है। लेकिन जो हम मोस्टली बात करें तो ख़राबी के तौर पर ज़्यादा जा रहे हैं और जो अच्छाई के तौर पर कम जा रहे हैं।
अच्छाई के तौर पर कम जा रहा है। बिल्कुल, आप सही मायनों में पत्रकार और पत्रकारिता का जो काम था वो यही था कि जुल्म के ख़िलाफ़ बोलना, मज़लूम का साथ देना। लेकिन आजकल टीआरपी का जो खेल चल रहा है और जो पत्रकारिता में इतना बड़ा बदलाव हुआ है, कहीं ना कहीं उस पर पूरी पत्रकारिता जगत पे भी सवाल उठ रहा है और आने वाले जो पत्रकार हैं उनके लिए भी एक चैलेंज दिखाई दे रहा है। आप कैसे देखती हैं आने वाला समय जो पत्रकारिता क्षेत्र का है?
आ, मेरे हिसाब से मतलब आ, मैं अपने हिसाब से नहीं बट हाँ आ, क्या है कि अभी पत्रकारिता को अगर हम बेसिकली देखें तो आ, वो सरकार की आ, किसी की गलतियाँ नहीं दिखा रहा है। वो आ, किसी एक पर्टिकुलर पार्टी को बड़ा चला कर दिखा रहा है, वहीं दूसरी पार्टी को वो गलत बता रहा है, जबकि ऐसा नहीं होना चाहिए। पत्रकारिता के लिए सभी चीज़ बिल्कुल एक इक्वल होनी चाहिए, बराबर होनी चाहिए।
बिल्कुल, सत्ता से सवाल पूछने का काम तो बिल्कुल पत्रकारिता और पत्रकारों ने बंद कर दिया है।
हाँ, बिल्कुल बंद कर दिया है। अ, ऐसा लगता है कि बिल्कुल टीआरपी पे ही निर्भर हो चुके हैं वो, उनको सिर्फ अपनी टीआरपी ही बढ़ानी है।
हम्म।
और सेकंड चीज़ ये कि जो डिबेट, हाँ, और जो वफ़ा जी ने पॉइंट उठाया था डिबेट का, डिबेट में मुझे ऐसा लगता है कि टीवी मतलब न्यूज़ चैनल्स पे इतना बढ़ा चढ़ा कर दिखाया जाता है कि आम जो लोग हैं, जो आम जनता है, वो उस चीज़ को ज़्यादा ले लेती है।
हम्म।
मतलब और नॉर्मल अगर बेसिकली देखा जाए तो डिबेट दिखाने के बाद news channel वाले जो भी हैं वो नॉर्मल हो जाते हैं, उनकी तरफ से।
हम्म, अच्छा, इससे इससे देश की एकता पे भी असर काफ़ी पड़ता है।
हाँ, बिल्कुल प- असर पड़ता है। ऐसा लगता है कि जैसे जनता को एक दूसरे के प्रति भड़काया जा रहा है, ये चीज़ें भी हो रही हैं। तो सबसे मेन तो यही है कि क्यों, मतलब ऐसा क्यों? डिबेट अगर आप दिखा रहे हो तो वो वो दिखाओ ना, मतलब पर्टिकुलर जो चीज़ आप जताना चाह रहे हो, जनता को भड़काने की कोशिश क्यों की जा रही है?
आ, बिल्कुल दोस्तों, आ, वीडियो दिखाने का मतलब भी ये था और आ, सही मायनों में जो पत्रकार और पत्रकारिता का काम है कि कैसे आ, इसका सॉल्यूशन क्या है और इसे कैसे ठीक किया जा सकता है, कैसे इसे ठीक किया जा सकता है।
देखिए, लड़ाई झगड़ा तो हम लोगों को नहीं करना है और हम यही कहेंगे कि जो आज के पत्रकार जो आगे बन रहे हैं, बढ़ रहे हैं, उनको विरोध करना चाहिए। जिस तरह से इन्होंने एक स्थिति को क्रिएट किया है, बनाया है, चाहे वो बात आप फंडिंग ही कर लीजिए कि इनके चैनल्स, इनके अखबार चलने के लिए इनको फंडिंग चाहिए, जो बात जायज़ है, लेकिन उसके अंतर्गत ये लोग इस तरह की गतिविधियों को अंजाम दे देते हैं जो जनता के लिए एक इमेजिनेशन को क्रिएट कर देता है, जो कि नहीं होना चाहिए। तो मैं यही कहूँगी कि जो बढ़ते हुए जो पत्रकार हैं उनसे यही मैं अनुरोध करती हूँ कि आप लोगों को इस चीज़ को रोकना है, इससे नहीं बढ़ावा देना है। जहाँ आप इसको रोकना शुरू करेंगे तभी आने वाले जो हैं वो सतह पे आ पाएंगे।
बिल्कुल, कैसे आ, फिर से सत्ता से सवाल पूछना शुरू हो पत्रकार और पत्रकारिता के लिए।
आ, जैसा कि अभी नीतिका जी ने कहा है कि आ, अब जो आने वाला यूथ यूथ है, जो पीढ़ी है, ठीक है, आ, वो इस पर अगर ज़्यादा फोकस करेगी, अमल करेगी, तो हमारी जो बाकी की जो पीढ़ी है वो नॉर्मली आगे वाली पीढ़ी को देखकर सही होती जाएगी, एक सही पोजीशन पे आ जाएगी।
जी, आ, वफा भाई, आ, इसे ठीक होने में जब आप आएंगे तब तब ठीक होगा।
जी, मैं सबसे पहले ये कहना चाहूँगा कि पत्रकारिता जब ये एकदम से तो बिगड़ी भी नहीं है और एकदम से मैं समझता हूँ ये संभलेगी भी नहीं। इसको ना जनता को ही आवाज़ उठानी पड़ेगी पत्रकारिता के लिए भी। हालांकि काम ये होता है कि मीडिया जनता की आवाज़ उठाता है, लेकिन हाँ, मेरे को ऐसा लगता है कि जनता को इसके खिलाफ कुछ विरोध प्रदर्शन करने पड़ेंगे, जनता को आवाज़ उठानी पड़ेगी मीडिया के खिलाफ कि वो हमारे मुद्दों को दिखाए।
लेकिन यहाँ जनता को
आखिर ऐसा क्यों है कि भाई जनता के मुद्दों को मीडिया नहीं दिखाएगी तो फिर और क्या दिखाएगी?
बिल्कुल बिल्कुल। दिनेश भाई, अंतिम में आ, कैसे पत्रकारिता फिर से निष्पक्ष हो, ईमानदार हो, जो उसका असल कार्य है वो वही करे?
पत्रकारिता जिसका मूल सिद्धांत है निष्पक्षता, उस पर पत्रकारों को काम करना चाहिए। जनता, जो सरकार अच्छी नीतियाँ लेकर आती हैं जनता के लिए, और जो कमियाँ रह जाती हैं उनको भी जग जाहिर करने का काम एक सफल पत्रकार को करना चाहिए।
बिल्कुल, धन्यवाद आप सभी का हमसे बात करने के लिए। बिल्कुल दोस्तों, आज हमारा जो ख़ास मुद्दा था कहीं ना कहीं हमारे इसी क्षेत्र का था और हम इस पत्रकारिता के चैलेंजेस को दिखाने की कोशिश कर रहे थे और हमारे भविष्य के जो पत्रकार होंगे उनसे बात करने की कोशिश कर रहे थे, उनसे आज की पत्रकारिता के बारे में बात कर रहे थे और आने वाला कल जो कि उनके हाथ में होगा वो उसे कैसे हैंडल करते हैं, तमाम मुद्दों पे हम इनसे बात कर रहे थे। इन सबका फिर से बहुत बहुत धन्यवाद। आप तमाम दर्शकों का भी बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।